एक बार की बात है, जंगल की एक आरामदायक कुटिया में तीन भालू रहते थे, पापा भालू, मामा भालू और बेबी भालू। एक धूप भरी सुबह उन्होंने टहलने जाने का फैसला किया, जबकि उनका दलिया रसोई की मेज पर ठंडा हो रहा था। इस बीच गोल्डीलॉक्स नाम की एक जिज्ञासु छोटी लड़की जंगल में घूम रही थी। वह अचानक भालू की कुटिया पर पहुंच गई और भूख और थकान महसूस करते हुए उसने यह देखने का फैसला किया कि घर पर कोई है या नहीं। उसने खिड़की से झांक कर देखा और मेज पर दलिया के तीन कटोरे रखे हुए थे। गंध मोहक थी, इसलिए गोल्डीलॉक्स कुटिया में दाखिल हुआ। उसने पापा बियर के कटोरे से दलिया चखा और उसे बहुत गर्म पाया। फिर उसने मामा बियर के दलिया का नमूना लिया, लेकिन वह बहुत ठंडा था। आखिरकार उसने बेबी बियर का दलिया आजमाया और यह बिल्कुल सही था। गोल्डीलॉक्स ने खुशी खुशी पूरा कटोरा खत्म कर दिया। अपनी भूख संतुष्ट होने के बाद गोल्डीलॉक्स ने और अधिक अन्वेषण करने का निर्णय लिया। वह लिविंग रूम में दाखिल हुई और तीन कुर्सियां देखीं। वह पापा बियर की कुर्सी पर बैठी, लेकिन वह बहुत बड़ी और असुविधाजनक थी। मामा बियर की कुर्सी बहुत नरम थी और बेबी बियर की कुर्सी बिल्कुल सही लगी। हालांकि यह उसके वजन के नीचे एक जोरदार दुर्घटना के साथ टूट गया। थोड़ा दोषी महसूस करते हुए गोल्डीलॉक्स शयन कक्ष में चला गया। वहां उसे तीन बिस्तर मिले। पापा बियर का बिस्तर बहुत सख्त था, मामा बियर का बिस्तर बहुत नरम था, लेकिन बेबी बियर का बिस्तर एकदम सही था। गोल्डीलॉक्स लेट गए और जल्दी ही सो गए। जैसे ही वह सोई, तीनों भालू घर लौट आए। पापा बियर गुर्राए, कोई मेरा दलिया खा रहा है, मामा भालू ने कहा। और मेरा भी, बेबी बियर चिल्लाया, और किसी ने मेरी कुर्सी तोड़ दी। वे दबे पांव शयन कक्ष में गए और गोल्डीलॉक्स को बेबी बियर के बिस्तर पर गहरी नींद में सोते हुए पाया। भालुओं की आवाज से चौंक कर गोल्डीलॉक्स बिस्तर से कूद गई और झोपड़ी से उतनी तेजी से भागी जितनी तेजी से उसके पैर उसे ले जा सकते थे। भालुओं ने एक दूसरे की ओर देखा, गंदगी से आश्चर्यचकित हुए, लेकिन खुश भी हुए। उन्होंने गोल्डीलॉक्स को उसके आकस्मिक पलायन के लिए माफ करने का फैसला किया। उस दिन से भालू टहलने जाने से पहले हमेशा अपना दरवाजा बंद कर लेते थे और गोल्डीलॉक्स ने दूसरों के सामान का सम्मान करना और अजनबियों के घरों में नहीं जाना सीख लिया। और इसलिए गोल्डीलॉक्स और थ्री बेयर्स की कहानी एक सतर्क कहानी बन गई, जिसने सभी को सीमाओं का सम्मान करने और दूसरों के प्रति विचारशील होने के महत्व की याद दिलाई।